उम्मीद से भरी एक नई सुबह में मेरे चैनल में आपका स्वागत है गाइस। देखिए मैं साम्भर की रेसिपी आपको बता रही हूँ, जो ये मूंग की दाल, मसूर की दाल, तुअर की दाल, चने की दाल और उड़द की दाल, ये हमको एक एक कटोरी समान मात्रा में हमको लेके अच्छे से वॉश कर लेना है। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी साम्भर बन के बनाने वाली हूँ मैं। देखिए, इस प्रकार से हम साम्भर बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी साम्भर बनता है। फ्रेंड्स, और ये मैं इसमें जो भी सब्ज़ी आपके पास अवेलेबल है वो डाल सकते हैं। मैंने लौकी डाला है और लौकी डाल के मैं दाल बॉईल कर रही हूँ और हल्दी डाल के, हल्दी, नमक और लौकी, जो भी सब्ज़ियाँ हैं आप तैयार करके रख सकते हैं इसमें डालने के लिए। देखिए, मैंने गाजर, शिमला मिर्च, प्याज, मुनगा, टमाटर, लहसुन, कड़ी पत्ते, अदरक, धनिया, मिर्च सब तैयार करके रख रही हूँ। और ये हमारा दाल अच्छे से तीन चार सीटी में बॉईल हो चुका है। अब हम तड़का लगाने के लिए हम गैस के ऊपर बर्तन रखेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच बड़ी चम्मच में। और देखिए जीरा का तड़का और राई का तड़का लगा रही हूँ मैं। इसमें हम राई जीरा का तड़का लगाएँगे, लहसुन डालेंगे कटी हुई, तीन चार कली लहसुन की कटी हुई डालेंगे। और ये देखिए बड़े बड़े टुकड़ों में प्याज और लंबे लंबे कट करके मैंने मिर्च रखा है, हरी मिर्च, वो तड़के में लगाएँगे। और ये है कड़ी पत्ते, कड़ी पत्ते भी डालना है हमको साम्भर में। और ये मैंने हींग लिया है, हींग का भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है साम्भर में। फ्रेंड्स, आप ज़रूर डालिए अगर आपको अच्छा लगे तो। और ये मैंने शिमला मिर्च और गाजर मैंने तैयार करके रखा था, वो डाल रहे हैं। आप चाहे तो जो भी सब्ज़ी आपके पास अवेलेबल है वो इस टाइम पे आप डाल के तो हल्का से इसको पका सकते हैं। मैंने इसमें जो हरा मसाला और पीस के रखा था, अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च, हरी धनिया का, वो मैंने डाला है। और लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर, ये सब हमको बेसिक मसाला भी थोड़ा थोड़ा डालना है इसमें और फिर भूनना है सब्जियों के साथ में। देखिए, और टमाटर इसमें थोड़ी ज़्यादा मात्रा में ही डालना है क्योंकि साम्भर खट्टा होता है फ्रेंड्स, तो हम और कुछ खटाई ना डाल के हम टमाटर की मात्रा, क्योंकि टमाटर अभी ठंड के बहुत खट्टे टमाटर आ रहे हैं, इसलिए टमाटर की मात्रा हमको ज़्यादा ले लेना है। और खटाई कुछ नहीं डाल रही हूँ मैं। चाहे तो आप अमचूर पाउडर यहाँ पे डाल सकते हैं या इमली का पल्प डाल सकते हैं। ये हमारा मसाला भून चुका है और मैं इसमें ये दाल ऐड कर रही हूँ। और इसमें हमको साम्भर मसाला भी एक चम्मच ऐड करना है।
और टेस्ट के अनुसार नमक डालना है। ये हमारा फटाफट से टेस्टी टेस्टी यम्मी यम्मी वाला साम्भर बन के रेडी हो गया है गाइस। आपको मैं याद दिला दूँ, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और न्यू है तो आप सब्सक्राइब करिए। थैंक यू गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर। एक चीज़ और डालना है मुझे, आपको बता रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने मुनगा बॉईल करके रख लिया था क्योंकि ये पकते नहीं है जल्दी से, अलग से हल्दी नमक डाल के वो लास्ट पे हमको ऐड करना है। मुनगा का भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। साउथ इंडियन लोग मुनगा डाल के ज़रूर, मुनगा ज़रूर डालते हैं सांभर में गाइस, और मैं भी डालती हूँ मुनगा। अगर मुनगा है अवेलेबल तो आप मुनगा डाल के बनाइए, सांभर का टेस्ट और भी बहुत अच्छा लगता है। बहुत ही टेस्टी वाला सांभर बनके तैयार है सर्व करने के लिए। Thank you friend.